Friends welcome to this new lesson जो आज का हमारा लेसन होगा पंचायती राज कमेटी से रिलेटेड होगा। तो आपको पता है पंचायती राज को जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस कब मिला था? 1993 में through seventy third constitutional amendment act और seventy fourth constitutional amendment act से मिला था। तो एक हिस्ट्री रही है पंचायती राज की डिफरेंट डिफरेंट कमिटीज़ बनी है। उन्होंने जो है पंचायती राज के बारे में अलग अलग जो है एडवाइस दी और एंड में जाके 1993 में पंचायती राज का एक जो स्ट्रक्चर था वो तैयार हुआ। इतनी कमिटीज़ बनी तो क्यों बनी? क्योंकि गांधी जी बोल के गए थे कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। उन्होंने कहा था कि जो असली इंडिया है वो गाँव में ही रहता है। आर्टिकल 40 में भी जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है उसमें भी पंचायत के बारे में लिखा हुआ है। इसलिए नेहरू जी के टाइम से ये कमिटीज़ बनना शुरू हो गई थी कि हमको पंचायती राज को स्ट्रॉन्ग करना है। अब हम एक एक करके कमिटीज़ को देखेंगे। तो सबसे पहले जो आपको नाम याद होने चाहिए कमिटीज़ के तो नाम याद करने के लिए ये कर लो बैक्स डी जी तो B for Balwant Rai Mehta committee 57 में बनी। डेट भी आपको याद करनी पड़ेगी। देन आपके अशोक मेहता कमेटी 77 में 85 में जी वी जी वी की राव राव कमेटी 86 सिंघवी 88 में ठंगर कमेटी एंड 88 में गाडगिल कमेटी। ठीक है? इतना हो गया। अब एक एक करके हम सारा देखेंगे, सबको मैं आपको पढ़ के बता दूँगा। उसके बाद कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आते हैं ये बता दूँगा। पहला डिस्कस करते हैं 1957 बलवंत राय मेहता कमेटी। तो ये देखो बलवंत राय मेहता, तीन नाम है, तीन इसमें है वर्ड्स, तो इसलिए इन्होंने क्या बताया, थ्री टायर सिस्टम के बारे में बताया। विलेज लेवल पे ग्राम पंचायत के बारे में कहा, ब्लॉक लेवल पे पंचायत समिति के बारे में कहा जिसको आज हम जनपद पंचायत बोलते हैं, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इन्होंने जिला परिषद के बारे में कहा। इन्होंने बोला कि जो जिला पंचायत है वो एडवाइजरी होनी चाहिए और जो पंचायत समिति वो एग्जीक्यूटिव होनी चाहिए, डिसीजन वाली होनी चाहिए। इन्होंने कहा कि जो डायरेक्ट इलेक्शंस होने चाहिए कहाँ पे, विलेज लेवल पे, इनडायरेक्ट इलेक्शंस बाकी लेवल पे होने चाहिए। इन्होंने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को चेयरमैन बताया। ठीक है, फिर आते हैं हम अशोक मेहता पे 1977। अशोक मेहता दो नाम है, तो इन्होंने दो टायर के बारे में बताया, जिला परिषद और मंडल पंचायत। ठीक है, इन्होंने सोशल ऑडिट की बात करी। ठीक है, उसके बाद इन्होंने जो मेन जो कहा वो क्या कहा कि सीट्स जो हैं वो रिजर्व होनी चाहिए, जो ग्राम PANCHAYAT RAJ सिस्टम है उसमें भी एससी और एसटी के लिए सीट रिजर्वेशन होना चाहिए। एक अलग से मिनिस्ट्री होनी चाहिए PANCHAYAT RAJ इंस्टीट्यूशन के लिए। इन्होंने ये भी कहा कि जो न्याय पंचायत होती हैं जहाँ पे लाइक कोर्ट्स होती हैं वो डेवलपमेंटल पंचायत से अलग होनी चाहिए। ठीक, थर्ड आ जाते हैं हम। अभी मैं सबको एक थोरोली बता रहा हूँ, बाद में क्वेश्चन जब आपको लर्न करवाऊंगा तो आपको ईजिली लर्न हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी सिर्फ सुनते जाओ। जी वे की जी वी के राव कमेटी 85 में आई। इन्होंने कहा कि जो पंचायत, अभी जो पंचायत हैं वो एक घास की तरह है जिसकी जड़ें नहीं हैं, मतलब जिसके पास कोई पावर नहीं है, तो उसके पास पावर होनी चाहिए। पावर आएगी कब? जब आप रेगुलर इलेक्शंस करवाओगे। ठीक है, जो अभी डिस्ट्रिक्ट पंचायत में जो सीईओ होता है, जो आईएएस होता है, वो सीईओ के सबसे पहले जीवी की राव, राव कमेटी ने ही कहा था। उसके बाद आती है आपकी सिंघवी कमेटी। तो सिंघवी कमेटी ने कहा कि इसको कॉन्स्टिट्यूशन रिकॉग्निशन मिलना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि आप सिर्फ एक कानून बना दो या कुछ, आप बाकायदा इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करो और कॉन्स्टिट्यूशन में इसको पावर दो। ग्राम सभा की इंपॉर्टेंस के बारे में बताया। उन्होंने ये भी कहा कि फाइनेंशियल रिसोर्सेस होने चाहिए पंचायत के पास। न्याय पंचायत जो है आपकी, वो विलेजेस एक, मतलब ऐसा नहीं हो कि एक गांव में ही न्याय पंचायत हो, कुछ विलेजेस का क्लस्टर क्लस्टर जो होना चाहिए उसमें न्याय पंचायत होनी चाहिए। फिर आती है आपकी थंगर कमेटी। थंगर कमेटी ने क्या कहा कि पंचायत का जो टर्म है वो पाँच साल का होना चाहिए और इन्होंने स्टेट फाइनेंस कमीशन की बात भी कही। तो आप इसको ऐसे लर्न कर सकते हो, ठंगर से ठग एंड ठग से फाइनेंस। फिर आई गडगिल कमेटी। तो गडगिल कमेटी ने जो मेन बात कही थी, जो उन्होंने कही थी वुमेन रिजर्वेशन के बारे में। तो S C S T reservation के बारे में अशोक मेहता ने बोला था और महिला रिजर्वेशन, वुमेन रिजर्वेशन के बारे में गडगिल जी ने बोला। स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में भी इन्होंने ही कहा। ठीक है, तो ये हो गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन कैसे आते हैं? सबसे पहले आपसे पूछा जाएगा कि ये जो कमिटीज़ हैं इनका ऑर्डर, तो ये ऑर्डर तो हमने याद कर ही लिया, B A G S T G, Balwant Rai Mehta, Ashok Mehta, G V की रा, G G V K Rao, L M Singhvi, Thangar committee and Gadgil. ठीक है, चलो डेट आप याद कर लेना, मेनली तो इसकी पूछी जाती है और इसकी पूछी जाती है। ठीक, fifty seven and eighty six. अच्छा, उसके बाद पूछेंगे बलवंत राय से कि थ्री टायर सिस्टम किसने कहा। तो थ्री टायर सिस्टम किसने कहा? बलवंत राय मेहता। तो ध्यान ध्यान रखना, बलवंत राय मेहता थ्री टायर के बारे में कहा। ठीक है, उसके बाद इसमें और कुछ नहीं पूछा, इस कमेटी इस कमेटी में और कुछ नहीं पूछा जाता। सेकंड आ जाओ अशोक मेहता कमेटी से। तो अशोक मेहता ने ये पूछा जाएगा कि अशोक मेहता ने क्या बताया, तो ये टू टायर पंचायत सिस्टम के बारे में बताया। ठीक है, ये ध्यान रखना है। उसके बाद इन्होंने जो है आपका एस सी एस टी के रिजर्वेशन के बारे में किसने बताया, तो अशोक मेहता कमेटी ने बताया। ठीक, फर्स्ट सेकंड ये दो चीज़ें ध्यान रखनी है। फिर आ जाओ आप राव कमेटी के बारे में। तो राव कमेटी के बारे में जो पूछा जाता है, ये पूछा जाता है कि किसने कहा था कि Panchayat Raj institution is grass without roots, तो राव कमेटी ने कहा था। जी, ये जी फॉर ग्रास, यहाँ से ध्यान रखना। अगली जो इन्होंने इंपॉर्टेंट बात करी वो कही थी रेगुलर इलेक्शंस के बारे में। ठीक है, तो हम इसको शॉर्ट तक ध्यान रख सकते हो कि जब हम रेगुलर पढ़ते हैं तभी हमको जी के लर्न होता है। तो regular elections G V K Rao हो गए। आ जाओ सिंघवी के बारे में। सिंघवी की डेट पूछी जाती है 86 में, और इससे जो इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिकॉग्निशन की बात किसने कही, तो सिंघवी कमेटी ने कही। ठीक है, बस। ठंगर कमेटी, तो ठंगर कमेटी ने टर्म के बताया फाइव ईयर, और स्टेट फाइनेंस कमीशन के बारे में किसने बताया, ठंगर कमेटी ने बताया। अच्छा, फिर आ जाओ गडगिल। तो S C S T reservation की बात किसने की थी, अशोक मेहता ने। वुमेन की बात किसने करी, वुमेन रिजर्वेशन की गडगिल ने बात करी। स्टेट इलेक्शन कमीशन की बात किसने करी, गडगिल कमेटी ने बात करी। तो ये सब जो क्वेश्चंस कमिटीज़ के बारे में पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अच्छा, उसके बाद आप ध्यान रखना जो पहली पंचायत थी वो इंडिया में राजस्थान नागौर विलेज में बनी थी 1959 सेकेंड ऑफ अक्टूबर को। सी हमारे उस टाइम पीएम थे नेहरू जी। लॉर्ड रिपन को कहा जाता है father of local administration in India. Article 40 ध्यान रखना, 48 से कंफ्यूज मत होना, 48 अलग है, 40 अलग है। ठीक है, Forty article forty is related to panchayat forty eight is related to animal husbandry cow etcetera अच्छा आप एक और ध्यान रखना कि जो दंते वाला एक कमेटी बनी थी, दंते वाला कमेटी, जो कि किससे रिलेटेड थी? ब्लॉक लेवल प्लानिंग बस इतना ध्यान रख लो, कई बार पूछ लेते हैं। ठीक है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इसमें कमेटी से जो भी क्वेश्चन आएँगे आप कर लोगे। Okay friends thank you so much.